नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel info ACADEMY में। आज मैं फिर से हाजिर हुई हूँ आपके सामने एक नई, ऊर्जावान, सकारात्मक और प्रेरणा देने वाली कहानी लेकर। आज के इस Corona महामारी के दौर में यह कहानी बहुत सटीक बैठती है। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी। एक बार एक पक्षी समुंदर में से चोंच से पानी बाहर निकाल रहा था, तभी उसे देखकर दूसरे पक्षी ने पूछा, भाई ये क्या कर रहे हो? पहला पक्षी बोला, समुंदर ने मेरे बच्चे डूबा दिए हैं, अब तो इस समुंदर को सूखा कर ही रहूंगा, इसे पानी विहीन कर दूंगा। यह सुन दूसरा पक्षी बोला, भाई तेरे से क्या समुंदर सूखेगा, तू छोटा सा पक्षी है और समुंदर इतना विशाल, तेरा पूरा जीवन लग जाएगा, लेकिन यह समुंदर सुख नहीं पाएगा। पहला पक्षी बोला, देना है तो साथ दे, सलाह नहीं चाहिए। उसने फिर दोहराया कि अगर साथ नहीं दे सकते तो सलाह नहीं चाहिए। यह सुन दूसरा पक्षी भी उसके साथ लग लिया। ऐसे करते करते हजारों पक्षी आते गए और दूसरे को कहते गए, सलाह नहीं साथ चाहिए। भगवान विष्णु के वाहन गरुड़ जी भी यह सब देख रहे थे। यह देखकर गरुड़ जी भी इस काम के लिए जाने लगे। भगवान बोले, गरुड़ कहाँ जा रहा है? तुम गए तो मेरा सारा काम रुक जाएगा, तुम सब पक्षियों से समुंदर सूखना भी नहीं है। गरुड़ बोले, भगवान सलाह नहीं साथ चाहिए। फिर क्या था, ऐसा सुन भगवान विष्णु जी भी पक्षियों के साथ समुंदर सुखाने आ गए। भगवान विष्णु जी के आते ही समुंदर डर गया और उस पक्षी के बच्चे लौटा दिए। तो इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि संकट की घड़ी में सलाह की बजाय साथ देना चाहिए। आज इस संकट के समय में देश को हमारी सलाह नहीं साथ चाहिए। आज सरकारों को कोसने वाले नहीं, समाज के साथ खड़े होकर सेवा करने वाले लोगों की आवश्यकता है। इसलिए सलाह नहीं साथ दें। जो साथ दे दे सारा भारत, तो फिर से मुस्कुराएगा भारत। तो साथियों, इसी प्रकार की रोचक, ज्ञानवान और सकारात्मक कहानी व अन्य जानकारी के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर यह कहानी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसके साथ ही इसे अपने दोस्तों, मित्राएं और रिश्तेदारों के साथ शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। स्टे होम स्टे सेफ। जय हिंद, जय भारत।